कीजिए Arrive entertainment को और नोटिफिकेशन के लिए घंटी जरूर दबाएं।
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपके साथ सारा। sahrukh खान की फिल्म pathaan का बेसब्री से इंतजार हो रहा है। आखिरकार फैंस के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। मेकर्स ने बताया कि फिल्म 25 जनवरी 2023 को रिलीज हो रही है। फिल्म की अनाउंसमेंट के साथ ही एक अनाउंसमेंट वीडियो भी शेयर की गई है, जिससे फिल्म को देखने की इच्छा और ज़्यादा बढ़ जाएगी। आपको बता दें, जॉन अब्राहम और दीपिका पादुकोण pathaan के बारे में बताते हुए नजर आएंगे कि कैसे pathaan के लिए इंडिया ही उसका मजहब है। इसके बाद pathaan यानी sahrukh खान खुद धुंधले से स्क्रीन पर नजर आते हैं और बोलते हैं कि उनका नाम कैसे pathaan पड़ा, इसके लिए आपको इंतजार करना होगा। pathaan को वॉर फिल्म के डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद ने डायरेक्ट किया है और आदित्य चोपड़ा फिल्म के प्रोड्यूसर हैं। pathaan में sahrukh खान एक इंडियन रो एजेंट के तौर पर नजर आने वाले हैं। दीपिका उनके साथी के तौर पर नजर आएगी और जॉन अब्राहम फिल्म में विलेन के रूप में होंगे। आपको बता दें, ये फिल्म हिंदी के अलावा तमिल और तेलुगु में भी रिलीज होगी। चूंकि फिल्म 26 जनवरी को रिलीज हो रही है तो अगले दिन रिपब्लिक डे के वीकेंड का फिल्म को भरपूर फायदा मिलेगा। sahrukh खान साल 2018 में फिल्म जीरो में नजर आए थे। फिल्म में उनके साथ कैटरीना कैफ और अनुष्का शर्मा भी नजर आई थी, लेकिन फिल्म फ्लॉप साबित हुई थी। इसके बाद sahrukh खान किसी फिल्म में नजर नहीं आए और अब वो सीधे pathaan में दिखाई देंगे। pathaan के अलावा sahrukh खान साउथ डायरेक्टर एटली और राजकुमार हिरानी की फिल्मों में भी नजर आने वाले हैं। हालांकि इन फिल्मों की ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। कैसी लगी आपको ये न्यूज़, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं।